गैस लास्ट वाले मुकाबले में हमारा लोस हो गया फैंटेसी में और आज उससे पांच गुना ज्यादा पैसाम कवाने वाले हैं दोस्ते मुकाबला मुंबाई और यूपी टीम की बीच में खिले जाएगा जो कि बैंगलोर के मैदान पे स्टार्ट होने वाला है दोस्तों अगर मैं आपके अपोनेंट की टीम पेहले ही बता दू तो यार कैसा रहेगा मज़ा आ जाएगा ना कि ही आपके अपोस्ते टीम आपको पहले सी पता लग जाई तो यार फिर मज़ा नहीं वाला है आपकी बिनिंग 100 में से 100% फिर पक्का होनी वाली है तो वाइस आज ऐसा ही कुछ होनी वाला है मैं आज आपको टीम दूँगा आपके अपोनेट की कियार आपका जो अपोनेट है वो किस टीम के साथ जा रहा है उसका कप्तान कौन रहेगा वाइस कप्तान कौन रहेगा और फिर हम किस को बनाएंगे और फिर एक तरफा सब को राएंगे ठीक है तो यार ये कुछ चीज़े होती है और आपको दोस्तों अगर आज इस मैच में किलिन सुप करना है बहुत सवारा पैसा बिन करना है आपका जितना भी लोस है इस मैंच माच कबर होने वाला है ठीक है तो यार इस वीडियो को आप एंट तक जरूर देखते रही है दोस्तो यह मेरा टेलीग्राम चैनल है जो मीडिया आपको फाइनल टी मिलेगी आपको इसी टेलीग्राम पे मि आपको जो मळी फाइनल टीम मिलेगी इस्मौल लिकी और मेगा घंडूल लिकी हैं आपको पाँच करना बहुत जूरूर रहेंगी और दौिस 'dोस्ति फॉड हमारे नाम से कई बहुत सारे द्सक्स को पैसा मत देना हम कभी विए आप recursos नहीं प्रांगते हैं बुल्कुल फिडियोप कॉस्ट आपको टीम देते हैं और वह भी बिनिंग टीम और देते रहेंगे आगे भी यह दोस्तों पिच रेपोर्ट है जो लिख रहा है उसकी और आप ध्यान मत दो मैं आपको बता रहा हूं यहाँ पर पहली पारी में जो बल्लेवाजी होती है वो जादा कुछ कमाल नहीं कर पाते दूसरी पारी में ड्यूवा जाती है उसके बाद बल्लेवाज कमाल की पारी खेलते हैं और दूसरी पारी में गैंदवाजों को बिकिट कम मिलते हैं पहली पारी में जो टीम गैंदव करने वाली टीम नी जीता है बाकि Ahhh यहां पर चेश करने वाली टीम नी जीते हैं तो आज मैदान का सिंपल फंडा है टोस जीतो पहले करो आज जीतनौ सीधा सब इसकी First 140-150 की बीच में रहता है इस्ट इसकोड 173 है और लो इस्ट इसकोड 107 रने दोस्तों आज इस वीडियो में 10,000 रुपे आप जी सकते हो केवल वीडियो को देख करके आपको तीन दोस्तों में आप से सवाल किये हैं आपको उनका सही सही आंसर दिना है और बस आप 10,000 रुपे में बहुत आसानी से बिन कर सकते हो और 10,000 रुपे का इस बड़ा गयोगcry आपके लिए आपके लिए रहें सकोड की बात करें तो यार पाँच मेंस से तीन मेंच में 150 से नीचे सकोड हुआ है एक मैच में 150-199 की बीच में स्कोर हुआ है जब कि दोस्तों एक मैच में 170-199 की बीच में स्कोर देखनी के लिए मिला है यानि कि दोस्तों आप आसा कर सकते हो कि आज इस मैच में 140-160 की बीच में आपको स्कोर बनता हुआ नजर आएगा ठीक है यह दोस्तों लास्ट के चार मुकाबले हैं जो यार इस वाली पिछ पे खेले गए हैं लास्ट वाला जो मुकाबला था रात वाला उसमें क्या हुआ आप देखो गुजराज की टीम आई और सभी लड़कियां बिखरती चले गई यार बहुत बुरी तरहिके से भाई बेत मुनी आउट हुई उसके बाद लगातार पूरी मतलब गुजराज जायंट्स की टीम बिखर गई गुजराज जायंट्स की टीम ने याँपे मात्र एक सो साथ रह वणाए आर सिवी ने धज्जी उड़ा दी और 12 ओवर महीं स्कोर को चेस कर लिया मात्र दो विकेट खोने के बाद पेसर को दोस्तों यहाँपर कितने विकेट मिले है मात्र दो विकेट, इस्पेन को यहाँपर भाई 6 विकेट मिले है उससे पहले यूपी ने बनाए 119, दिल्ली ने इसको चेस कर लिया 14 ओवर में ही ठीक है और यहाँ पे 5 विकेट पेसर को 5 विकेट स्पिनर को तो यार दोनोई मुकावले चेज हुए हैं और बहुत कम ओवर में हुए हैं और दूसरी पारी विकेट बहुत कम गिरती हैं ठीक है इस बात को आप देख लेना यहाँ पे देखते जाओ बस गुज्राय जायंट्स की टीम ने उससे पहले बनाए 126 मुंबई की टीम ने इसको ठारे ओवर में ही चेज कर लिया और दूसरी पारी पहली पारी में देखो यहाँ पे 6 विकेट गिरे UP ने बनाए 105 पर रन इस मुकावले को डिफेंड कर लिया RCB की टीम ने किवल एक मुकावला यह वाला एकलोता जो यहाँ पे डिफेंड हुआ है एक विकेट मिला किवल पेसर को और भाई 12 विकेट यहाँ पे निकाले लास्ट के चार में जो हुए ना उस मेंसे 14 विकेट यहाँ पे पेसर को मिले है पहली पारी में 12 विकेट पेसर ने निकाले है और दूसरी पारी पेसर को मात्र दोस्तों 2 विकेट मिले है गिंती के दो विकेट तो दूसरी पारी में आपको पेसर को अवर्ड करके चलना है पेसर नहीं लेना है दूसरी पारी में पहली पारी में आप पेसर को लेकर चाल सकते हो दूसरी पारी में आपको इस्पिनर को लेकर ही चलना होगा दोस्तो लास्ट के चार मैंच 4 मेंच ऊमार 30 विकेट ने आप पर इसमिनर की टीम इस्पिनर ने ने निकालेएं पहली पारी पारी में 11 विकेट इसमिनर दोनों ही इनिंग में इंपोर्टेंट रहने वाले हैं आज इस मैच मैं यह दोस्तों WPL 2023 का मुकावला है जब इन दोनों टीमों में आपस में मुकावला खिला गया था यहाँ पर देखो आप 169 बनाए UP की टीम ने अलीसा एली ने बनाए सबस्री ज्यादा अठावर रन उसके बाद यहाँ पर क्या हुआ तालिया में गराताई बनाए पचास रन और बल्लिवास यहाँ पर नहीं चले कोई भी ठीक है यहाँ पर आप देखोगे तो मुंबाई की ओर से साइका इसाग ने सबस्री जादा तीन विकेट चटका है तो यहाँ आज साइका इसाग इंप पत्रे ओवर में ही 174 बना दिये हैरी मैथ्यूस यहाँ बारे मात्र 12 बना कर गया उट हो गई उतके बाद भाई यह एक बिकेट निकाला गायकवार ने और वह एक बिकेट निकाला यहाँ पे शोफिल एक रस्टन ने और किसी को बिकेट यहाँ नहीं मिला है तो आज इस मै हैली मैथ्यूस और मैं आपको बता हूँ तालिया मैगराथ हिली मैथ्यूस सवर्यार अलीज हैली यह दोस्तों कुछ इंपोर्टेंट खिलाएं जो आपको अपनी टीम में लेकर की चलना पड़ेगा आपको ड्रॉप नहीं करना है दो वार आमना सामना हुआ डबलू पील म हैं और दोनों टीमों ने एक-एक मुकावल यहां पर जीत रखा है बर दोस्तों दिक्कत की बात यूपी के लिए हैं यह वाले डोनों मुकावले अपने हार चुकी है अब तक और मुंबई के लिए अच्छी बात है कि वाई इस वाले डोलीम में अपने दोनों मुकावले पहले वाले जीत के आ रही है यह दोस्तों मंबई की लाइन अप रहने वाली है लाइन अप में मैं अधा कुछ नहीं कहूंगा यह पिलेंग लेवन है आप सभी को पता है पिलेंग लेवन क्या रहेगी इसमें अगर कोई चेंज होगा तो आपको बता दूँगा टेलीग्राम पे ठीक है इसलिए आप से वोलन टेलीग्राम को जरू कर लीजिए यह यह दोस्तों आप देखो यहां पे स्टार्टिंग में आपको यहां पे सवनम इसमायल के साथ नेट सीवर ब्रंट और हिली मैथ्यूज आपको ओवर करती निसराएंगी डेथ में यहां पे अमेलिया क में सबसे बड़ा स्कोर कौन सा ख्राड़ी करेगा दूसरा कोशन है आज फेंटेसी में सबसे ज़्यादा पॉइंट कौन देगा तीसरा कोशन यह कि आज इस मैच को कौन जीतेगा सिंपल से तीन क्वेस्टन है इनका अंसर कमेंट बोक्स में लिख दीजी ठीक है और आपको जुरू करना है यह का आपको करना पड़ेगा तब ही आपको मिलेंगे दस अजार रुपे आंसर सजी होने के बाद कि यास्तेगा वाटिया के डिसेंट फॉर्म देखो बहुत अच्छा चल रहा है तीन मैचों में एक विकिट है मात्र चार चार की अवरेज से रण म तो यार दोनों खिलाड़ी इंपोर्टेंट रहेंगे आज इस मैच में नेट सीवर ब्रंट रिसेंट फॉर्म देख लीजे बहुत अच्छा चल रहा भाई ठीक है और हैट्वेड में देखोगे आप तो तीन मैचों में 122 रने और दो विकिट हैं हैट्वेड में इस वाल कि इनिंग आई है है ट्रेंट में देखोगे तो तीन मेचों बानवे रने चालीस का एवरिज है इस मैदान पे 55 का एवरिज है दो में 100 कित्ते रने एक रन तो यार जो टॉप चार खिला रही हमारी टीम में होने वाली है अमेलिया कैर भी हमारी टीम होगी 114 विकिट 24 दो दो विकिट चल रहा है भाई मेडम का है ट्र में देखोगे तो 16 का अवरिज है तीन में चार विकिट है मैदान पे देखोगे बाई 18 का अवरिज है बल्लेवाजी से और दो मैं च्छे विकिट तो यार ग्रेंड लीग में अगरे इत मुमई की टीम आज पहले गैंदवाज में ट्राइक करना इस मोल लीग मतलेना कोई खास फॉर्म नहीं है इसका सजीमन सजना को भी आपके वल्ग लिग मिनी ग्रेंड लीग में ट्राइक ना यह तीनों की खिराड़ी यार मेरी ने लाइक नहीं है कहनी के बात बस यह जिए खिराडी तो बहुत अच्छे हैं सभी सबसी ने में इसमायल देखो लास्ट वाली मुकावरे में तीन विकर उस से पहले 1-1-2-1-0-2 हैट्टोर्ड हैं पहली भाग खिलएगी इस मैधान पे 2 मैचों में 4 विकरें तो इस смотреть रहेगी मगर इसके ओवर कटने की चांस बहुत ज़्यादा है अगर ओवर नहीं कटे तो यार हम इसको अपनी टीम में पक्का लेंगे फिर मागर दोस्तों इस वेनू में बहुत खराव है दो मैचों में दो बिकेट है जीरो तो यार ड्रॉप करके चाहिए आप करना चाहो तो रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हो वाई यह आपका को रहेगा सत्यमूर्थी कीड़ थे ना किवर आप मिनी गिरनली गिरनली में ट्राइ करना बहुत बेकार है भाई इस मेले मैदान पे दो मुकामले खेले हैं बिकेट लेस गई है यह दोस्तो बोमेंस की टीम है यूपी बोमेंस की इस मैसे हम अपनी टीम में किस किस को लेंगे चलिए बतातों आपको अलीसा एली हमारी टीम में होगी तालिया मैगरात होगी उसके बाद दो खिलारी होगई फिर दोस्तो सोफी एकलस्टन होगी तीन खिलारी होगई अब दोस्तों चोता खिलारी आप यह तो ग्रैस हैरिस के साथ जाओ या फिर दिपती सरमा के साथ जाओ क्योंगी दिपती सरमा का इप रिसेंट फॉर्म की खास नहीं चल रहा है तो इन दौनों में से आप किसी एक की साजा सकते हो ठीक है चलिए यहां पे देखो आप सोफी इकलस आप यहां पर देखोगे तो 6 मैचों में से किवल एक मैच में साथ रंकी पारी आई है वरना 20 रंस से इसको रूपन नहीं किया है मगर या लेना पड़ेगा टीम में भाई वरना फिर एक तरफ आरा देगी है तीन मैचों में सतर तर रने इस वाले मैदान पे 26 का अबर कि दिनिश विरिंदा के वला मिनी गिनिली गिरेंडी में ट्राइक करना इस मोजी क मत लेना कोई काम की नहीं है किसी के पास नहीं होगी तालिय आगर याँर से 1-0 विकिट, 22 विकि Detective 24-3μ, 22.2 विकिट हैट 2-8 के 3 मैचों, 95 रने और विकिट लेंसे बही यार अफसोस करने वाली बात है वाई तालिया मेगराथ के लिए मैदान पे देखोगे तो दो मैचों मात्र 23 रने मारेक और एक विगिट मात्र त्यार बहुत से लोग तालिया मेगराथ को आज केप्टन करके आएंगे आप करना मेरे साब्चे बाई किवाल ऐसे प्लियर अपनी टीम मे लेना के केप्टर वाइस केप्टन मत करना ग्रैस हैरिस ग्रैस हैरिस दोस्तों रिसेंट फूर्म ठीक ठाक्थीए 27 के अबरेज है इस वाले मैदान पे दो मैचों में त्रेपर रने और विगिट लेसे विगिट इसको नहीं मिलती है हेट्ट वेड में मैं अब देखोगे दो मैचों ह तरिस अच्छी खिलाडिया भाई बल्लेवाजी करेगी उपर और गेंदवाजी भी करेगी स्वेता सहरावत 25-31 लास्ट के दो मैं डॉपील में कमाल की बल्लेवाजी की है इस वात को देखते हुए सभी की टीमें मिलेगी बार दोस्तों हम इसको नहीं लेंगे और इसको ना किस टाइब की गेंदवाज है वोंबई के नगवीरे के नवगीरे को देखो रिसेंट वों बहुत खराव है के वाल ग्रेंड लीग में ग्रेंड लीग में ट्राइग करना बागी ड्रॉप कर देना है पूनम खैमनार देखो दस रन जिरो विकेट बार है रिसेंट फो बार ही आपको आप देखो रिकाउड पांच रन जेलो विकेट तेरे रन एक विकेट चौदर एक टीस रन और दो विकेट तो यार दिपति सर्मा को लेना ज्यादा बैला मुझे लग रहा है ग्रैस है इसकी अपिच्छा तो हम दिप्ति सर्मा को ट्राइ करेंगे बड़ फिलाल के लिए मैंने दिप्ति को ड्रॉप किया हुगा अपने टीम से तीन मैचों में एट्वेड में मात्र अठार है गया और यह 36 रने है इसलिए मैंने इसको ड्रॉप कर रखा है तीन मैचों मगर दोस्तों दो विकेट है तो यह एक अच्छी चीज है पिलस पोइंट है मैदान पे बहुत खराब है दो मैचों मात्र एक विकेट है और अठार रने है तो यह आप ड्रॉप करना चाहों तो कर सकते हो 50-50 का चांस रहेगा दिप्ति सर्मा के उपर से ओफी एक बार जिडो विकेट 2 विकेट 1 भी जिडो भीकेट 2 लिए दो भीकेट में देखो जो 3 मैचों में 3 विकेट है ले देखर एकट निकाल देती है और मैदान पर आपे वीद्हें एक विकेट का इसकाई ब्रेज आ रहा है तो सुल्टाना दोस्तों के बदाप Garennd लीग में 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 ना में आपको दिखाता हूँ तीम क्या मेरी टीम क्या है है जो आपके अपॉनंट जो आपके साथ खेलेगा है जो को in कैसी होगी देख लो उसकी टीम में आपको यहां पे अलीसा एवली और यस्ते का बाटिया मिलने वाली है बल्लेवाजी में और और अमन्यों सोय वाइस की तिम रहेगी इस वात को लिख लो इसकी शॉट लेशी अब देखना क्यार कमाल की बात वद्धाय थी आपने वीडियो मेचस्टा लोने से पहले मेरी टीम है विक्ट कीपर सेम मिलेंगी बल्लेवाज भी सेम है बर दोस्तों मैंने आसे फिलाल के लिए दिप्ती सर्मा को ड्रॉप किया हुगा है उसके बदले मैंने आपे साहिका इसाग को ट्रंप बनाया अपना आज इस मैच में साहिका इसाग आज कमाल कर सकती है अगर कियांदवाइन आपको पदा है है सोफी कुल स्टन और समैयल सबीके बास मेरी दोस्तों कैपटन वाइस कैफ्टन लगववग दोस्तों社 dogs attend अब सैब मेरी कैप्टन रहेगी नेटलि लोगवग तेम इसमें एकादी जो चOMEड़ के आपको बता तो तेली चरूब吏जिए लि के लिए बुलकुल फिडी में जल्द याओ जौन कर लो टेलीग्राम को